कि नमस्कार दोस्तोंाब सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्ईव चैनल वैकेंसे गुरु में दोस्तों मैं राम सर्मा एक बार और आप इक नए और मेत्त पूंड वीडियो केसाथ उपस दितूं दोस्तों इस वीडियो में सभी मेत्त पूंड प्रस्ण मपड़ेंगे और जानेंगे हर एक math person के बारे में analysis करेंगे और सबी चीजों को बारे किसे सीखने के कोशिश करेंगे question number 1 आपके सामने screen पर है सबसे पहले मैं आपसे कहुंगा वीडियो को like कर दीजे फटाबर से और फिर हम questions के और बढ़ते हैं question number 1 है MS Outlook 2010 का मुख्य उप्योग क्या है यानि कि Microsoft Outlook क्या काम में आता है Outlook का मुख्य उप्योग क्या है दोस्तों MS Outlook का जो मुख्य उप्योग होता है वो email application के रूप में होता है मतलब इसका मुख्य उप्योग email application के रूप में किया जाता है option c में देख रहे हैं आप मुख्यों प्यों यहां पर email application के रूप में किया ज़ता है दूसरा प्रसंद देखिए किसी प्रकार का व्यक्तिगत email खाता आम तोर पर अपने computer पर email download करने के लिए काम में आता है अगर आपने इस प्रसंद में option c जवाब दिया है या फिर आपके इसाब से अगर इसमें option c जवाब है तो बिल्कुल सही जवाब आप लोगों का प्रसंद नमर तीन देखिए Microsoft PowerPoint 2010 में animation फलक का उपयोग क्या है यानि MS PowerPoint में animation pen क्या काम में आता है प्रसंद नमर चार किस application software को आम तोर पर PDF फाइल देखने के काम में ले जाता है अर्थार PDF फाइल को देखने के लिए कौन सा software काम में लेते हैं में तो इसका सही जवाब जो है वो है Adobe Reader Adobe Reader का यूज किया जाता है फाइलों को देखने के लिए PDF ही तो इसका सही जवाब option C रहेगा मेरा प्रसंद आपसे एक है आपको कमेंट करके बताना है कि PDF का पूरा नाम क्या होता है कमेंट करके जरूर बता है प्रसंद नमर पांच पांच प्रसंद नहीं यदि आपने गल को मालूम है कि undo करने की shortcut की जो होती है वो control प्लस Z होती है यानि कि option यहाँ पर C सही जवाब है छटा प्रसंद देखिए खालिस्तान MS Excel 2010 टूल है जो किसी अग्यात मान की गणना करने के उद्देश्य से पिछड़ा काम करता है अर्थार आपके computer में MS Excel के अंदर अगर आपको किसी भी अग्यात value का पता लगाना है तो आप कौन से function का यूज़ करते हैं दोस्तों अगर किसी अग्यात value का पता लगाना है तो आप में आप यहां पर गोल सीक का इस्तमाल करेंगे ठीक है इसका सही जवाब रहेगा गोल सीक अगर आप गोल सीक करते हैं तो आप किसी भी अग्यात value का पता कर सकते हैं option number six का सही जवाब है साथवा देखिए ms excel दो जाए तसमें function विभाजक द्वारा विभाजित संक्या के बाद सेस राशी प्रदशित करता है अर्था साथवी प्रसंद में यह कह रहा है कि आपका कौन सा function है जो आपके किसी भी मतलब जो document है ms excel है उसके अंदर क्या करता है सेसपल का पता लगता है सेसपल कैसे जैसे मैं आपको for example बताने चाहूंगा कि आपने अगर मालो 54 में 5 का भाग देना है तो सेसपल आपका 4 बचेगा तो आप इसके लिए कुन सा function लगाएंगे बराबर mod bracket open आप लेखेंगे 54,5 bracket of enter अगर यह करते हैं तो आपका answer 4 आएगा क यह की आपको यहाँपर किसका पता लगाना है इस एस राज़िए का aст ऐज्वाब अगला आटवा प्रशन आटवा प्रसन खालिस्तान को आम तोर पर इंट्रनेत पर यातायात निर्देशन के कारी के लिए इस्ता एंद्रनेट पर यातायात का संभालता है मित्रों इंटरनेट पर याता है आतकुस जो संबालने वाला होता है उसे हम राउटर कहते हैं क्या कहते हैं राउटर अरतात ओप्सन एज का सही जवाब है नवा परसन देखिए दोस्तों नवा परसन देखने से पहले बताने चाहूंगा आप जो exam के दिन morning में live class होती है उसके लिए उसको पाने के लिए चैनल को अभी subscribe कर लेना क्योंकि अगर आप subscribe नहीं करेंगे तो आपको उसका notification नहीं मिलेगा तो वो video बहुती ज़्यादा मैत्मोना को ज़कि exam के दिन सुबह 7 से 9 बजे तक लाई चलेगा question number no MS Word 2010 में निमन में से कौन सी कारिक्षमता परस्ट layout समू है विकल्प के साथ उखलब दनी है यानि कि MS PowerPoint या MS Word या MS Excel इन में क्या है ऐसा जो PowerPoint में सोरी page layout में नहीं होता options से orientation, विकल्प, portrait, landscape ये तो होता है page layout में indent option ये भी आपका page layout में होता है table आपका नहीं होता और प्रस्ट के पीछे जो watermark डालना booty text डालना ये भी होता है अर्थात क्या नहीं होता table बनाना table काहाँ पर बना सकते हैं आप आप table insert table से बना सकते हैं यानि कि option 6 का सही जवाब है दस्वाँ देखिए monitor के resolution से आप क्या समझते हैं तो मौनेटर के resolution से मतलब chirp कि एक monitoring screen जो होते हैं उसके अंदर जो चित्र बनता है वो छोटे चोटे बिंदूओ से मिलकर अगण ढंता है डोट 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 इनसे मिलकर क्या बनता है एक जो है पूरी image बनतिungkinäg तो यह जो dot होते हैं दोस्तों यह pixel कहलाते है क्या कहलाते pixel और pixels में ही monitor का resolution को मापा जाता है तो option ने इसका साही जवाब रहेगा क्या है pixels की अधिक्तम संक्या जो monitor में खेती जो और लंबुवत प्रदरसित कर सकता है वहीं monitor का resolution होता है प्रसेट नमर 11 देखिए आप MS Windows में निसुल्क mobile application और game पर आप कहां से कर सकते हैं यानि कि आपके पास Microsoft Windows हैं तो आपको अगर free में apps और games डाउनलोड करने हैं जैसा कि आप play store सकते हैं mobile में उसी परकार computer में करना है तो आप कहां से करेंगे आप Windows Store से करेंगे याद रखना Windows Store ठीक है ये इसका सही जवाब रहेगा option A अगला परसन देखें बारवा बारवा परसन आपके सामने VGA card क्या होता है एक ATM card है graphic adapter card है debit card है या फिर निमनतरन का card है इसका सही जवाब रहेगा दोस्तों एक VGA card एक graphics adapter card होता है परसन नमर 13 निमन में से कौन सा सही है एक MB में 1044 किलो बाइट एक MB में 2043 बाइट एक KB में 1024 बाइट या फिर एक KB में 1000 बाइट दोस्तों एक KB is equal to 1024 बाइट ये इसका सही जवाब है option C ठीक है बाकि options गला पता है चोद्वा परसन देखें FAT का पुरणाम क्या होता है मैं तोरो FAT file allocation table FAT का पुरणाम होता है file allocation table यानि option A 14 परसन का सही जवाब है अगला परसन देखें 15 और 15 परसन बहुती ज़्यादे मैत्पून है एक्जाम की दरश्टी से और बहुती ज़्यादा सरल भी आप सबको आना चाहिए keyboard पर function कुझियों की संख्या कितनी होती दोस्तों keyboard पर function keys की संख्या जो रहती है वो F1 से F12 तक होती है यानि total संख्या 12 होती है इनकी तो इसका सही जवाब आपका जो रहेगा वो रहेगा option C यानि की 12 ठीक है आगे जलते है पर 60% सोलवा है वेव ब्राउजर के बारे में वेव ब्राउजर के बारे में सबसे उप्योक्त विकल्प कौन सा है यानि वेव ब्राउजर क्या होता है www पर सामगरी को पता लगाने निकालने और प्रदरसित करने के लिए इस्तमाल किये जाने वाले application software ठीक है बिल्कुल सही है वेव ब्राउजर यही होता है दूसरा एक क्लाइंट है जो की वेव सर्वर से संपर्क कर जानकरी का नरोद करता है ये भी बिल्कुल सही है ए और भी दोनो ठीक है तो इसका सही जवाब रहेगा ए और भी दोनो ठीक है आगे चलते है YouTube क्या है मैं तो नो यूट्यूब एक वीडियो साज़ा करने और वीडियो खुज वेबसाइट है जो उप्योग करता को वीडियो अप्लोड करने देखने और साज़ा करने के नमे कहते हैं मतलब अगर आप वेबसाइट देखना चाहते हो वेबसाट का आप जहां पर एडरेस डालते है ठीक है URL तो यह जहां पर adequat उड्यूर्स बार होता है तो एड्रह्रस बार में जो एड्रस तो उसे मं क्या किते URL कहते URL को पूरणाम होता है uniform resource locator uniform resource locator और URL किसी वेबस करेंगे तो option B इसमें सही जवाब रहेगा compose पर क्लिक करके 20 वा प्रसंद देखिए MS Excel 2010 में text string के सुरू से अंत के रिक्तिस्तान और duplicate इस्तान को हटाने के लिए कुनसा function का मिलेता हैं दोस्तों अगर आपको unwanted unwanted space अटाना है खालिस्तान अटाना है तो आप trim function का इस्तिमाल करेंगे याद रखना trim तो option D का सभी जवाब रहेगा trim से क्या कर सकते हैं unwanted message अपने जो space होता है उसको अटा सकते हैं 21% में से कौन सा function MS Excel 2010 में text string की लंबाई को नापता है दोस्तों text की लंबाई को नापने के लिए जो function होता है उसको land function कहते हैं और इसका पूरा नाम होता है length length का मीतन होता है लंबाई 22% क्या है एक खालिस्तान कुंजी में एक या एक से अधिक field होती है जो MS Excel में परतेक record को विशिष्ट रूप से तालिका के रूप में पहचानती है मतलब कौन सा एक ऐसा field है जो MS Excel में परतेक record को विशिष्ट रूप से तालिका के रूप में पहचान करता है text, field, secondary, primary और इसका सही जवाब है दोस्तों option B, field ठीक है ते भी स्वाप्रसंद देखिए इन में से pen drive की विशेष्टा नहीं है pen drive क्या कौन सी विशेष्टा नहीं है यह हैं एक optical drive का उधारन है दूसरा यह हैं USB port के माध्यम से जुड़ता है यह portable device है और इसे disconnect करना वहुत आसान है तता सुरक्षित रूप से कहीं पर लिजा जा सकता है इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो रहेगा option A क्योंकि option A optical disk के बारे में बता रहा है और pen drive optical disk नहीं होती है optical disk तो CD, DVD आदि होती है तो USB के बारे में क्या-क्या सचा ही है कि यह एक तो USB port के माद्यम से जुड़ता है बिल्कुल सही यह portable होता है यानि हटाया जा सकता है लगाया जा सकता है कहीं पर लिजाया जा सकता है बिल्कुल सही और इसे disconnect करना और लगाना वहुत आसान होता है यह भी सही है तो बाकी इसका सही job option है रहेगा नेक्स प्रसंद एक चोबिसवा MS Word में विकल्प पेज कौन सा विकल्प पेज की सामगरी के पीछे फी की पाट यानि गोस्टेड टेक्स्ट समलित करने के लिए काम में ले जाता है आप डोक्यमेंट के पीछे गोस्टेड यानि फी का जो टेक्स्ट है वो लिखने के लिए किसका इस्तमाल करते हैं दोस्तों इसके लिए हम वाटर मार्क का इस्तमाल करते हैं किसका इस्तमाल करते हैं वाटर मार्क करता तो ओप्सन एज का सई जवाब है नेक्स प्रसंद जो है वो अपना 25 फ्लोचार्ट यूजना बनाने का एक उपकरण है आम तोर पर निम्न का प्रतिने करने के लिए इस्तमाल किया जाता है दोस्तों फ्लोचार्ट का कहीं पर भी क्विशन आ जाए तो आपको याद रखना फ्लोचार्ट अलगोरिथम का इस्तमाल करता है किसका इस्तमाल करता है algorithm का तो इसका सही जवाब आप क्या देंगे आप देंगे option A अगला प्रसंद देखिए 26 वा कौन सी keyboard shortcut की का प्रियोग item का नाम बदलने के लिए किया जाता है अर्थात rename करने के shortcut की क्या है आप से पूछ रहे दोस्तो rename करने के shortcut की होती है app 2 app 2 से आप rename कर सकते हैं 27 वा देखिए उप्योग करता को नजर समय जित करने और computer को मैसूस जैसे desktop, background, theme, इत्यादी करने के लिए कौन से विकल्प होता है अगर आप अपने computer में theme बदलना चाते हैं चित्र बदलना चाते हैं उसका color बदलना चाते हैं तो आप appearance and personalized option का यूज करेंगे option A मैं तो पुर्ण प्रसन है द्यान से देख लेना इस प्रसन को वापस से पढ़ लेना एक बार और back लेके आप पढ़ सकते हैं आगे देखो 28 वा MS Excel चार्ट में डेटा बिंदू के वास्तिविक मुल्ले को क्या कहते हैं दोस्तों MS Excel में चार्ट के डेटा बिंदू का जो वास्तिविक मुल्ले है उसे हम डेटा लेबल कहते हैं क्या कहते हैं डेटा लेबल तो option B इसका सही जवाब रहेगा 19 वा देखिए निमन में से कौन सा DBMS का लाब नहीं है दोस्तों DBMS का लाब नहीं है डेटा सुरक्षा और अखंडता कुसल डेटा अधिगम डेटा निर्बरता और कम विखास समय इसका सही जवाब है दोस्तों कम विखास समय ठीक है और बाकी डेटा सुरक्षा और अखंडता हुसल डेटा दिगम डेटा निरबरता यह सब इसका सही जवाब है तीस्वा देखिए निवन में से सरवादिक वास्त्विक यानि Augmented Reality का उधारण है इन में से कुन सा इक Augmented Reality का उधारण है MS PowerPoint, Google Glass, Excel या फिर MS Word और इसका सही जवाब है दोस्तों Google Glass Google Glass जो है वो Augmented Reality यानि AR का उधारण है ठीक है Augmented Reality का उधारण है आगे चलते हैं 31 परसंद में आम तोर पर एक चर्चा या सूचनात्मक वेबसाइट है जो की ऐसा तत्त प्रिविष्टियां जिने पोस्ट कहते हैं से मिलकर बनी होती है दोस्तों एक वेबसाइट जो बहुत सारी पोस्ट से मिलकर जो बनती है उसे हम ब्लोग कहते हैं क्या कहते हैं ब्लोग कहते हैं Option Age का सही जवाब है 32 वा देखिए 32 परसन आपके सामने है यहाँ पर कुछ एक फाइल का जो है एड्रस दिया गया है इस फाइल के अंदर यह जो यह वाला चिन्नारा पाथ में यानि यह जो एड्रस है फाइल का इसे हम पाथ कहते हैं पाथ में यह जो चिन्नारा ने यह वाला इस चिन्न को क्या कहते हैं दोस्तों इसको separate चिन्न कहते हैं क्या कहते हैं separate तो option है इसका सही जवाब है 33 वाद देखिए IP पते का मानने उदारण कुन सा है इनमें से कुन सा एक IP address है दोस्तों IP address का सही उदारण जो है वो option D है क्योंकि IP address में में सा नंबर आते हैं तो इसका सही job option D है अगला है email भेजते वक्त अगर email परते को खालिस्तान फिल्ड में डाले तो प्राप्त करता व्यक्ति को email तो मिल जाएगा लेकिन वह कौन अन्य प्राप्त करता का email पता नहीं देख पाएगा जो की उप्राप्त फिल् लिखेंगे दोस्तों आप BCC में लिखेंगे BCC का पुरणाम Blind Carbon कोप्य होता है अगला प्रसंद है MS Access 2010 में नव निर्मित डेटाबेस का default file format क्या होता है यानि MS Excel में जो आप फाइल बनाते हो उसका extension name क्या होता है दोस्तों उसका extension name होता है .accdb यानि Access database एक्सेस डेटाबेस option सीज का सही जोब है ऐसी के करके हमने 35% सारे पड़े 35% में तपून थे इन में से अगर आपके 20 के लगबग परसंद सही हो जाते हैं तो आप लोग exam में बहुत best जो है percentage बना सकते हैं दोस्तों उमीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करें अपन धन्यवाद